खबरनामा के प्रायोजक हैं सीतापुर शिक्षा संस्थान, ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस, रिसोरा, सीतापुर।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल eye india और मैं बबीता सिंह गौर। दर्शकों के अभिवादन के साथ शुरू करते हैं eye india का खास शो खबरनामा। सुर्खियों वाले खबरनामे का आगाज सीतापुर और लखीमपुर की बड़ी खबरों के साथ करेंगे, फिर आपको प्रदेश की महत्वपूर्ण खबरों से भी कराएंगे रूबरू। आज के खबरनामे में सबसे पहले बात करेंगे सीतापुर में आग का तांडव, बाल बाल बची 40 लोगों की जान। और बात करेंगे बैराजों से छोड़ा गया पानी पहुंचने के पहले ही उफनाने लगी सीतापुर की नदियां। फिर बात करेंगे यूपी पुलिस की लखनऊ जोन प्रतियोगिता में सीतापुर बना सिरमौर। और खबरनामे के अंत में बात करेंगे यूपी में बेरोजगारों के लिए खुशखबरी, जल्द राजस्व विभाग में होगी बड़ी भर्ती। लेकिन पहले नजर सुर्खियों पर। सीतापुर में मेडिकल स्टोर सीज होने से मचा हड़कंप। सीतापुर में भाजपा के युवा मोर्चा ने अखिलेश यादव का पुतला किया दहन। प्रधान के फर्जी दस्तखत बनाकर कोटेदार ने हड़प लिया एमडीएम का राशन। सीतापुर सांसद राकेश राठौर ने हिंदी सभा को दिया पूरी मदद का आश्वासन। लखीमपुर में एक बार फिर बन सकते हैं 2021 जैसी भयानक बाढ़ के हालात। लखीमपुर के जंगलों में भरा बाढ़ का पानी, जिंदगी बचाने के लिए पलायन कर रहे जानवर। फरार सपा नेता पर पच्चीस हजार रुपए का इनाम घोषित। खबरों की शुरुआत हम सीतापुर जिले की खबरों से करेंगे। अब बात सीतापुर नगर के बीचों बीच हुए आग के तांडव की। शनिवार सुबह करीब 11 बजे हेमपुरवा स्थित एक नमकीन फैक्ट्री और ऑयल रिफाइनरी प्लांट में अचानक लाग, आग लग गई। तेल और पॉलीथीन की आग पकड़ते ही आसमान काले धुएं से भरने लगा। आग कितनी भीषण थी इसका अंदाजा सिर्फ इस बात से लगाया जा सकता है कि सीतापुर फायर स्टेशन के तीन दमकल वाहन जब नाकाफी साबित हुए तो आनन फानन में बिस्वा, सिधौली, मिश्रिक, महोली और लहरपुर से फायर वाहनों को बुला लिया गया। मुख्य अग्निशमन अधिकारी सुभाष सिंह के नेतृत्व में 40 दमकल कर्मियों ने चार घंटे से भी अधिक समय तक मशक्कत करने के बाद आग पर काबू पाया। फैक्ट्री मालिक अरविंद अग्रवाल ने तेल रिसाव के चलते आग लगने की इस घटना में लाखों रुपए का नुकसान होने की बात कही है।
आग लगने की सूचना मिलते ही प्रशासन और पुलिस भी हरकत में आ गई। नगर मजिस्ट्रेट कृष्णानंद तिवारी, एसडीएम सदर ज्ञानेन्द्र द्विवेदी, सीओ सिटी अमन सिंह और शहर कोतवाल अनूप शुक्ला ने भारी पुलिस बल के साथ अग्निशमन दस्ते को आग बुझाने में पूरा सहयोग दिया। हालात की गंभीरता को देखते हुए डिवाइडर के एक और की सड़क को सामान्य आवागमन के लिए बंद कर दिया गया। इस पर से सिर्फ फायर वाहन या फिर पुलिस वाहनों की आवाजाही सुरक्षित की गई। किसी जनहानि की आशंका को देखते हुए एम्बुलेंस को मौके पर खड़ा कर दिया गया। सपा के राष्ट्रीय सचिव तथा पूर्व विधायक अनूप गुप्ता सहित शहर के कई अन्य बड़े व्यापारी कारोबारी भी मौके पर पहुंचे और फैक्ट्री मालिक अरविंद अग्रवाल से बात की। टला बड़ा हादसा, जहां पर नमकीन फैक्ट्री में आग लगी, वहीं पर प्लाईवुड फैक्ट्री के साथ बाबा जय गुरुदेव का आश्रम भी है। जिस समय आग लगने की घटना हुई उस समय आश्रम के बेसमेंट में सत्संग चल रहा था, जिसमें करीब 40 भक्त मौजूद थे। इन सभी को आनन फानन में सुरक्षित बेसमेंट से बाहर निकाला गया। इस पूरी घटना को जानने के लिए इससे संबंधित खबर आप eye india पर देख सकते हैं। अपनी ही सरकार में अपनी ही विधानसभा क्षेत्र के एक थाना प्रभारी को हटाने के लिए सीतापुर के सेवता से विधायक भाजपा विधायक ज्ञान तिवारी को आम जनता की तरह धरने पर बैठना पड़ा। इस पूरे मामले से हो रही किरकिरी को देखते हुए एसपी चक्रेश मिश्रा ने रेउसा थाना प्रभारी घनश्याम राम को लाइन हाजिर करते हुए उनके स्थान पर थानगांव के थाना प्रभारी हनुमंत लाल तिवारी को रेउसा का थाना प्रभारी बना दिया है। बताते हैं, सेवता विधायक रेउसा थाना प्रभारी की कार्यशैली से पिछले काफी समय से नाराज चल रहे थे। बूथ अध्यक्ष कुलदीप कुमार की दुकान के मामले ने उनकी नाराजगी की आग में घी का काम किया, जिसके बाद शुक्रवार की सुबह रेउसा के अटल चौक पर विधायक धरने पर बैठे। रेउसा थाना प्रभारी की विदाई होना तय है, इसकी सुगबुगाहट उसी समय मिल गई थी जब शुक्रवार को करीब दो बजे बिस्वा एसडीएम मनीष कुमार और सीओ सतीश चंद्र शुक्ला ने अटल चौक पहुंचकर विधायक ज्ञान तिवारी को एसपी से बात कराई थी। इसके बाद विधायक ने अपना धरना समाप्त कर दिया था। बहरहाल विधायक की नाराजगी को देखते हुए रेउसा थाना प्रभारी घनश्याम राम की विदाई तो हो गई है, लेकिन समूचे प्रकरण ने कई तरह के सवाल खड़े कर दिए हैं। संपूर्ण थाना समाधान दिवस में थाना सदरपुर पहुंचे सीतापुर के डीएम अभिषेक आनंद, एसपी चक्रेश मिश्रा ने जंगली जानवरों और आगामी त्योहारों को लेकर बड़ी बात कही है। डीएम ने क्षेत्रीय प्रधानों और दूसरे गणमान्यों से जंगली जानवरों को लेकर चल रही अफवाहों पर चर्चा की है। डीएम ने कहा कि वह लोग अपने अपने गांवों में नागरिकों को जागरूक कर अफवाहों से फैलाई जा रही दहशत से बचें। डीएम ने कहा, अभी तक ऐसा कोई जानवर नहीं दिखा है जिससे वह सिद्ध हो सके बाघ इस क्षेत्र में है। डीएम ने एक दूसरे धर्म की आस्था का सम्मान करने तथा शांति व्यवस्था बनाए रखने की अपील की है। बैठक में पहुंचे विभिन्न समुदाय के लोगों से बात करते हुए एसपी चक्रेश मिश्रा ने कहा कि अगर कोई मुद्दा है तो उन्हें अवगत करा दें, कोई अनावश्यक मुद्दा बनाकर अशांति फैलाने वालों को चिन्हित करके कड़ी कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि बारह वफात, दशहरा और नवरात्र में पहले से चली आ रही परंपरा का सभी को अनुपालन करना होगा।
जैसे कि पहले से आशंका व्यक्त की जा रही थी, हालात वैसे ही बनते नजर आ रहे हैं। बैराजों से छोड़ा गया लाखों क्यूसेक पानी अभी पूरी तरह से सीतापुर की सरहद में पहुंचा भी नहीं और नदियों ने कहर ढाना शुरू कर दिया। सरयू और सादा नदियों के उफनाने से लहरपुर, बिस्वा, महमूदाबाद तहसीलों में रहने वाली हजारों की आबादी पानी की कैदी बनकर रह गई। घरों में पानी भर जाने के कारण कई गांवों के लोग छतों पर डेरा जमाने को मजबूर हो गए हैं। तो तमाम लोग पलायन की डगर पे चल चुके हैं। सिंचाई विभाग के मुताबिक अभी बैराजों से छोड़ा गया पानी पूरी तरह से सीतापुर नहीं पहुंचा है। इसके बावजूद अंगरौरा में घाघरा नदी खतरे के निशान से केवल 50 सेंटीमीटर नीचे बह रही है। जाहिर है जब छोड़े गए पानी की भारी मात्रा सीतापुर पहुंचेगी तो स्थितियां कितनी भयावह हो सकती हैं, इसका सिर्फ कल्पना ही की जा सकती है। बाढ़ के खतरे वाली इन तहसीलों में मौजूदा वक्त में क्या हालात है, स्थानीय लोगों में आने वाले बाढ़ संकट को लेकर किस तरह का भय व्याप्त है, प्रशासन लोगों को खतरे से बचाने और राहत पहुंचाने के लिए क्या-क्या कर रहा है, इन सभी को विस्तार से जानने के लिए आप संबंधित खबर eye india पर देख सकते हैं। सीतापुर में चल रही यूपी पुलिस के लखनऊ जोन की उनचासवीं अंतर जनपदीय शूटिंग और अलार्म एफिशिएंसी रेस प्रतियोगिता का समापन हो गया है। शुक्रवार देर शाम एसपी चक्रेश मिश्रा ने विजेताओं को सम्मानित करते हुए प्रतियोगिता समापन की घोषणा की। इस प्रतियोगिता में जनपद सीतापुर का डंका बजा। Alarm efficiency race assault rifle shooting, पुरानी स्पर्धा रिवॉल्वर और पिस्टल शूटिंग में सीतापुर की टीम में प्रथम स्थान पर रहने का गौरव प्राप्त किया। कार्बाइन शूटिंग स्पर्धा में जनपद अमेठी में उत्कृष्ट प्रदर्शन करते हुए चल बैजयंती प्राप्त की। अमेठी के मुख्य आरक्षी जोखई प्रसाद यादव और बाराबंकी के आरक्षी चालक ब्रजेंद्र सिंह ने अपना ट्रैक रिकॉर्ड कायम रखते हुए एक बार फिर सर्वश्रेष्ठ लक्ष्य भेदक होने का गौरव प्राप्त किया। समापन समारोह में एएसपी उत्तरी Prakash Kumar, CO city Aman Singh, CO सदर संजीव त्यागी और प्रतिसार निरीक्षक शिव बालक वर्मा सहित तमाम अधिकारी कर्मचारी मौजूद रहे। अब बात लहरपुर के मशहूर जल विहार कार्यक्रम की। रविवार को यह आयोजित होना है। इसे देखते हुए कोतवाली प्रभारी मुकुल प्रकाश वर्मा ने भारी पुलिस बल के साथ जल विहार के रूट पर पैदल मार्च किया। इस दौरान जल विहार कमेटी के पदाधिकारी भी मौजूद रहे। इस मौके पर कोतवाली प्रभारी मोहल्ला टांडा सलार के शिव मंदिर से रामलीला मैदान स्थित पक्का तालाब तीर्थ तक का जायजा लिया गया। बता दें, जल विहार में इस मार्ग पर भगवान के विभिन्न रूपों से जुड़े सिंहासन निकाले जाते हैं। इस आयोजन को शांतिपूर्वक संपन्न कराने के लिए इस मार्ग में पड़ने वाले मोहल्लों की स्थिति का निरीक्षण किया गया और लोगों से शांति बनाए रखने की अपील की गई। सीतापुर के अटरिया क्षेत्र में भगवतीपुर चौराहे पर बिना पंजीकरण चल रहे मां गायत्री मेडिकल स्टोर को सीज कर दिया गया है। औषधि निरीक्षक अनीता कुर्ली और हरदोई की औषधि निरीक्षक स्वर्गीय स्वगीता घोष ने अटरिया पुलिस के साथ जांच पड़ताल करते हुए तीन दवाओं के नमूने परीक्षण के लिए भेजे तथा करीब साठ हजार की दवाइयों को कब्जे में ले लिया। अचानक हुई इस छापेमारी से क्षेत्र के सभी मेडिकल स्टोर संचालकों में हड़कंप मच गया है।
सपा प्रमुख अखिलेश यादव के मठाधीश और माफिया वाले बयान को लेकर सियासत गर्म है। संतों के साथ भाजपा भी इस बयान के विरोध में सड़क पर उतर आई है। शनिवार को सीतापुर में भाजपा के युवा मोर्चा द्वारा सपा प्रमुख के बयान को लेकर विरोध प्रदर्शन किया गया। इस दौरान युवा कार्यकर्ताओं ने लालबाग चौराहे पर जमकर नारेबाजी करते हुए सपा प्रमुख का पुतला दहन किया। विरोध प्रदर्शन युवा मोर्चा के जिला अध्यक्ष सचिन मिश्रा के नेतृत्व में आयोजित किया गया। इस दौरान तरुण शुक्ला, राम प्रताप सिंह, अमन विक्रम सिंह, जितेंद्र गुप्ता, कामेश शुक्ला, अंशु तिवारी, रितेश सिंह और प्रशांत भदौरिया और ऋषभ त्रिवेदी मौजूद रहे। बिस्वा सर्किल के सांडा विद्युत उपकेंद्र से जुड़े उपभोक्ताओं के लिए अच्छी खबर है। 16 सितंबर से उन्हें रोस्टर के मुताबिक विद्युत आपूर्ति मिलने के रास्ते साफ हो जाएंगे। विद्युत वितरण खंड बिस्वा के अधिशासी अभियंता संजीव मिश्रा के मुताबिक 15 सितंबर को सांडा उपकेंद्र के लिए नया ट्रांसफार्मर आ जाएगा। इसको फिटिंग और वर्माप करके 16 सितंबर से चालू कर दिया जाएगा। बता दें, सांडा उपकेंद्र पर लगा 5 एमवीए ट्रांसफार्मर गुरुवार को क्षतिग्रस्त हो गया था। इससे जहांगीराबाद फीडर की आपूर्ति बाधित हुई थी। वैकल्पिक व्यवस्था के रूप में दूसरे ट्रांसफार्मर से जहांगीराबाद फीडर को दो-दो घंटे की आपूर्ति की जा रही थी। इसे देखते हुए नया ट्रांसफार्मर मंगाया गया है। शिफ्टिंग कार्य के लिए SDO Subhash Sharma, JE SK Kannaujia, SSO Deepak Kumar, Rahul Dikshit तथा टेस्टिंग टीम के सदस्य मौजूद रहे। हिंदी दिवस के मौके पर सिधौली के चौड़िया कोठार स्थित श्री भगीरथ सरस्वती बाल विद्या मंदिर में प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। डिप्टी मैनेजर कृतार्थ मिश्रा के नेतृत्व में आयोजित इस प्रतियोगिताओं का संचालन शिक्षक अनुज शुक्ला ने और शुभारंभ प्रधानाचार्य निहारिका मिश्रा ने किया। इसमें 200 एकड़ा से अधिक विद्यार्थियों ने प्रतिभाग किया, अपनी लेखन कला की प्रतिभा का प्रदर्शन किया। इसके अलावा विद्यार्थियों ने ग्रीटिंग कार्ड भी बनाए। डिप्टी मैनेजर कृतार्थ मिश्रा ने बताया कि सभी प्रतिभागियों के लेखन पत्र जमा किए गए हैं। निर्णायक मंडल जिन्हें सर्वश्रेष्ठ घोषित करेगा उन्हें पुरस्कृत किया जाएगा। इस आयोजन में सारिका, अनुज, जीवनलाल, अभिषेक, मोनू, धर्मेश, सतीश, आरती, इंदु, सुमन आदि शिक्षक शिक्षिकाओं ने सहयोग किया। बिस्वा तहसील के सांडा में केवानी नदी के किनारे स्थित प्राचीन हनुमान मंदिर पर चल रहे गणेश महोत्सव का समापन हो गया है। इस मौके पर महाकाल समिति द्वारा गाजे बाजे के साथ शोभा यात्रा निकालकर गणेश प्रतिमा का भक्ति भाव के साथ केवानी नदी में विसर्जन किया गया। समिति सदस्य तरुण सैनी ने बताया कि इस वर्ष द्वितीय गणेश उत्सव संपन्न हुआ है। आने वाले समय में इसे और भी भव्य रूप दिया जाएगा। शोभा यात्रा में अश्वनी पटेल, अनुज रस्तोगी, रौनक अवस्थी, कुलदीप, दुर्गेश, सौरभ, दिनेश गुप्ता, नितिन सैनी, मुल्हेराम, आसू रस्तोगी, विशाल, अखिलेश, अमर श्रीवास्तव, प्रभाकर, विशाल और अवधेश गुप्ता के साथ भारी संख्या में महिलाएं, स्थानीय लोग मौजूद रहे। सिधौली क्षेत्र के नीलगांव स्थित राजकीय पशुधन एवं कृषि प्रक्षेत्र पर जारी श्रमिकों के धरना स्थल पर शनिवार को ब्लॉक प्रमुख सिधौली रामबख्श रावत पहुंचे। ब्लॉक प्रमुख रामबख्श रावत ने श्रमिकों की समस्याओं को सुना। इस मौके पर शिव कुमार, खुशीराम, रामकुमार, राम नरेश, राजा राम, लालता प्रसाद, गया प्रसाद, रामशरण, कृपा शंकर सहित कई श्रमिक मौजूद रहे।
एमडीएम के राशन में ब्लॉक मछेटा की ग्राम पंचायत भिठौरा के कोटेदार बड़े पैमाने पर गड़बड़ी का आरोप है कि कोटेदार ने ग्राम प्रधान के फर्जी हस्ताक्षर कर समस्त राशन का उपभोग प्रमाण पत्र भी आपूर्ति विभाग में जमा कर दिया है। मामले को लेकर ग्राम प्रधान हरिप्रसाद ने जिला पूर्ति अधिकारी को शिकायती पत्र सौंपा है। आरोप है कि 120 क्विंटल चावल, इक्यावन क्विंटल गेहूं की कोटेदार लाल बिहारी ने गड़बड़ी कर ली है। कोटेदार लाल बिहारी का कहना है उन्होंने प्रधान को पूरा राशन दिया है, जिसका उनके पास रिसीविंग मौजूद है। राष्ट्रीय हिंदी दिवस के मौके पर मिश्रिख क्षेत्र के कादी नगर स्थित सरोजनी सियाराम बाबूराम नंद इंटर कॉलेज में कार्यक्रम आयोजित किया गया। सीनियर वर्ग के लिए हिंदी भाषा भारतीय संस्कृति की पहचान और जूनियर वर्ग के लिए हिंदी भाषा के महत्व विषय पर निबंध प्रतियोगिता आयोजित की गई। सीनियर वर्ग में आकांक्षा गौतम, प्रियांशी वर्मा, नागेश गोस्वामी, आयुषी सिंह, चांदनी शुक्ला, उपदेश कश्यप, योगेश रावत और दीपक अर्कवंशी तथा जूनियर वर्ग में गौरव कुमार, ऋषि विश्वकर्मा और सिवान सर्वश्रेष्ठ रहे। प्राथमिक वर्ग की इमिला और सुलेख प्रतियोगिता में विनीता, सचिन, सोनम, हर्षित और निधि रावत ने पुरस्कार प्राप्त किए। इस मौके पर मुख्य अतिथि के रूप में साहित्य रत्न सियाराम नंद ने हिंदी भाषा के महत्व पर प्रकाश डाला। कार्यक्रम में देवेंद्र नंदवंशी, अमित मौर्य, सुनैना नंदा, पिंकी शुक्ला, पूजा शुक्ला, आकांक्षा सिंह, मोहिनी सिंह, शबनम, कपिल, शैलेंद्र, रणवीर भारती, चंद्रशेखर आजाद, ज्योति गौतम, सूरज और अश्विनी वर्मा मौजूद रहे। सीतापुर के जरगावा स्थित आशुतोष बैंक्वेट लॉन में श्रीमद् भागवत कथा का आयोजन किया गया। राजेंद्र पाल सिंह द्वारा आयोजित यह कथा 20 सितंबर से 25 सितंबर तक चलेगी। व्यवस्थापक संजय कुमार सिंह ने बताया कि इस मौके पर डगराहा धाम के महाराज श्री त्यागी जी द्वारा भागवत कथा का प्रवचन किया जाएगा। भाजपा के विशेष सदस्यता अभियान को लेकर पार्टी के अनुसूचित मोर्चे की बैठक आयोजित की गई। जिला कार्यालय में आयोजित इस बैठक के मुख्य अतिथि के रूप में अनुसूचित मोर्चे की राष्ट्रीय कार्य समिति के सदस्य राम नरेश भारती मौजूद रहे। बैठक की अध्यक्षता जिला महामंत्री राम, रामेश भार्गव दीपू ने की। मुख्य अतिथि ने बताया कि सीतापुर जिले में अनुसूचित मोर्चे को दो लाख नए सदस्य बनाने का लक्ष्य मिला है। इसे सभी पदाधिकारी मिलकर प्राप्त करेंगे। बैठक का संचालन मोर्चा के महामंत्री शिव शंकर राजवंशी ने किया। इस दौरान रामजी गिहार, परमेश्वर भार्गव, अजीत चौधरी, सर्वेश बंसल, संजय राजवंशी, हरजीत गौतम, अतुल कुमार और अंशुल भार्गव मौजूद रहे। कमलापुर गन्ना समिति में निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार समिति स्तरीय सट्टा सर्वे मेले का आयोजन किया गया। एससीडीआई डॉक्टर दीपशिखा के नेतृत्व में आयोजित इस मेले में हैदरगढ़, रामगढ़, जवाहरपुर, बिस्वा और हरियावा चीनी मिलों के प्रतिनिधियों तथा कमलापुर गन्ना विकास परिषद के पर्यवेक्षकों ने किसानों की आपत्तियों का निस्तारण किया। इस दौरान गन्ना पर्यवेक्षक राम प्रताप रावत, विजय चौधरी, राम खिलावन, लीना पांडे, सीडीओ रामगढ़ ब्रजनंदन त्रिवेदी, वरिष्ठ गन्ना अधिकारी जवाहरपुर चंद्र प्रकाश मिश्रा और कल्लू सिंह मौजूद रहे।
लहरपुर के आदर्श कैलाशनाथ इंटर कॉलेज में हिंदी दिवस पर गोष्ठी आयोजित की गई। इस दौरान छात्रा शारिका मौर्य, अन्नू विश्वकर्मा ने हिंदी भाषा की गरिमा और महत्ता पर विचार रखे। कार्यक्रम अधिकारी विजय कुमार निगम और प्रवक्ता विनोद कुमार शुक्ला ने हिंदी को जन जन की भाषा बताया। इस दौरान शिक्षिका नीता सिंह और शिक्षक रमेश चंद्र मिश्रा ने अपने विचार रखे। अंत में प्रधानाचार्य अवधेश कुमार अवस्थी ने अपने समापन संबोधन में हिंदी के महत्व पर विस्तार से चर्चा की। गोष्ठी में शिक्षक रियाज और अंकित कुमार मौजूद रहे। कसमंडा ब्लॉक की ग्राम सभा फूलपुर के मजरा नारायणपुर में viral बुखार का प्रकोप चल रहा है। क्षेत्रीय आशा के जरिए इसकी सूचना मिलने पर सीएचसी अधीक्षक डॉक्टर राजीव वर्मा द्वारा गांव में स्वास्थ्य शिविर आयोजित कराया गया। इसमें मेडिकल टीम ने 70 ग्रामीणों का परीक्षण करा के उन्हें दवाएं दी। इस दौरान सीएचओ अलका फार्मासिस्ट दयाशंकर दुर्गेश कुमार और देशराज यादव मौजूद रहे। सिदौली के नेशनल इंटर कॉलेज माध्यमिक विद्यालयों की मंडलीय वेट लिफ्टिंग प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। इसमें बालक और बालिका दोनों वर्गों में सीतापुर की टीम ने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करते हुए मंडल स्तर पर ओवरऑल चैंपियन होने का गौरव प्राप्त किया है। प्रतियोगिता में कमलापुर स्थित आरबीएसबी सिंह इंटर कॉलेज 11 विद्यार्थियों ने स्वर्ण पदकों पर कब्जा किया। इस सभी इनमें सभी को राज्य स्तरीय वेट लिफ्टिंग प्रतियोगिता के लिए चयनित किया गया है। विद्यालय के पदक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों में राधा गौतम, क्षमा चौधरी, वैष्णवी मिश्रा, कोमल मोहम्मद इरफान, देवेंद्र सिंह, गौरव सिंह, जयप्रकाश, अर्जुन अवस्थी, उत्कर्ष वर्मा, बीनू पाल और ज्ञानू कश्यप शामिल हैं। वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का, आप देखते रहिए खबरनामा। तीर्थनगरी नैमिषारण्य में तहसील प्रशासन द्वारा दुकानदारों को मंगलवार तक दुकानें हटाने का आदेश दिए जाने से हड़कंप मच गया है। यह आदेश दिए जाने की वजह तीर्थनगरी के प्रस्तावित कॉरिडोर का काम फिर से शुरू किए जाना बताया जा रहा है। एसडीएम मिश्रिक पंकज सक्सेना के नेतृत्व में तहसील कर्मियों ने पुलिस बल के साथ ललिता देवी मंदिर के चक्रतीर्थ तक का निरीक्षण कर सड़क से सटी दुकानों को मंगलवार तक हटाने के निर्देश दिए हैं। एसडीएम ने कहा, किसी भी दुकानदार को परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। जिन्हें हटाया जाएगा उन्हें बलराम धर्मशाला और उत्तराधिमठ के पास जमीन दी जाएगी। सीतापुर के मछरेहटा इलाके में बीते चार दिन से विद्युत व्यवस्था पूरी तरह से ध्वस्त पड़ी हुई है। इसके बाद करीब 400 गांवों में रहने वाली दो लाख की आबादी प्रभावित है। आलम यह है कि मछरेहटा विद्युत उपकेंद्र से संबंधित सभी बिजली अधिकारियों के मोबाइल स्विच ऑफ है। स्थानीय लोगों के मुताबिक जे धर्मेंद्र कुमार की कार्यशैली इस क्षेत्र के विद्युत उपभोक्ताओं पर भारी पड़ी रही है। स्थानीय लोगों के भारी विरोध को देखते हुए बुधवार को बाधित हुई विद्युत आपूर्ति शनिवार की शाम को बहाल हो सकी।
थाना कमलापुर का थाना समाधान दिवस अतिरिक्त मजिस्ट्रेट राखी वर्मा की अध्यक्षता में आयोजित किया गया। इस दौरान थाना प्रभारी प्रदीप कुमार सिंह, मुकेश शर्मा, महेंद्र पांडे, मनमोहन कटियार, पवन राय, उत्तम पाल, असरफी लाल, आशीष श्रीवास्तव, ईरम खातून और जितेंद्र गुर्जर आदि राजस्व तथा पुलिस विभाग के अधिकारी कर्मचारी मौजूद रहे। अब बात शिक्षकों के सम्मान की। सीतापुर शिक्षा संस्थान द्वारा जनपद सीतापुर लखीमपुर के शिक्षकों को सम्मानित किया गया। मुख्य अतिथि के रूप में एडीएम नीतीश कुमार सिंह सम्मान समारोह का शुभारंभ किया। इस मौके पर संस्थान की उपाध्यक्ष डॉक्टर इशिता महलोत्रा ने सभी शिक्षकों को पुष्प गुच्छ, शॉल, स्मृति चिन्ह भेंट कर सम्मानित किया। इस कार्यक्रम का संचालन संस्थान निदेशक डॉक्टर जगबीर सिंह ने किया। इस दौरान कार्यक्रम संयोजक डॉक्टर संदीप शुक्ला, कुल सचिव मनोज शर्मा, अधिशासी निदेशक डॉक्टर कुंवर अभिषेक सिंह, जितेंद्र प्रताप सिंह, आशीष त्रिपाठी, आलोक मिश्रा, डॉक्टर विजय पांडे और मुबस्सिर अंसारी मौजूद रहे। सीतापुर में परिवार परामर्श केंद्र के प्रयासों से नौ दंपति आपसी मतभेद भुलाकर फिर से हमसफर बन गए। केंद्र में काउंसलिंग के दौरान दोनों पक्षों को सुनकर उनके शिकवा शिकायतों का निस्तारण किया गया। दोनों पक्षों के संतुष्ट होने पर केंद्र से सभी की विदाई कराई गई। इस दौरान केंद्र प्रभारी एसआई मधु यादव, काउंसलर मांडवी मिश्रा, विकास वर्मा, मुख्य आरक्षी जावेद अली और महिला आरक्षी मौजूद रहे। एक फल विक्रेता से मारपीट के मामले में थाना महमूदाबाद पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए छह आरोपियों को गिरफ्तार किया है। बता दें, महमूदाबाद के मोहल्ला नई बाजार निवासी फल विक्रेता अंकित कुमार ने अपने साथ मारपीट का आरोप लगाते हुए थाने में तहरीर दी थी। इन आरोपियों को गिरफ्तार करने वाली टीम में एसआई संतोष राय, आरक्षी लक्ष्मी नारायण, राहुल चौधरी, कौशलेंद्र सिंह तथा मोहित चौधरी शामिल रहे। महमूदाबाद के सीता ग्रुप ऑफ एजुकेशन में हिंदी दिवस पर गोष्ठी का आयोजन किया गया। हिंदी के उत्थान में शिक्षक की भूमिका शीर्षक से आयोजित इस गोष्ठी को सीता ग्रुप के डिप्टी मैनेजर आंजनेय आशीष वाजपेयी ने संबोधित किया। सीता ग्रुप के विद्यालयों में इस मौके पर भाषणवाद, विवाद, कविता गायन, निबंध, सुलेख प्रतियोगिताएं आयोजित की गई। इस मौके पर डिप्टी मैनेजर वागीश दिनकर, प्रधानाचार्य अनंत रत्नम, उप प्रधानाचार्य आरजे वर्मा, एसआर वर्मा, विजय वर्मा, यशपाल वर्मा, नीरज वर्मा, आदर्श जायसवाल, रवि मिश्रा, अवनीश अवस्थी, बरखा जायसवाल और प्रतिभा सिंह सहित तमाम शिक्षक और छात्र छात्राएं मौजूद रहे। लहरपुर क्षेत्र के ग्राम अकबरपुर में ग्राम प्रधान प्रतिनिधि प्रशांत वर्मा द्वारा निःशुल्क नेत्र चिकित्सा शिविर आयोजित किया गया। सीतापुर आंख अस्पताल के सौजन्य से आयोजित इस शिविर में 100 मरीजों ने अपना पंजीकरण कराकर नेत्र परीक्षण का लाभ प्राप्त किया। इस दौरान 50 मरीजों को सर्जरी योग्य पाए जाने पर उन्हें आंख अस्पताल भेजा गया। इस टीम में डॉक्टर मयंक ओझा, सिमरन प्रीति शुक्ला और ब्रजेंद्र सिंह मौजूद रहे।
बिस्वा के मां शीतला देवी मंदिर में एक सप्ताह से चल रहे गणेश महोत्सव कार्यक्रम का मूर्ति विसर्जन के साथ समापन हुआ। विसर्जन यात्रा की शुरुआत मां शीतला देवी मंदिर से हुई, फिर नगर भ्रमण करते हुए शारदा सहायक पहुंची, जहां पर श्रद्धा भाव के साथ मूर्तियों का विसर्जन किया गया। इस दौरान सैकड़ों श्रद्धालु घोड़े और ऊंट पर सवार बैंड बाजों के साथ अबीर गुलाल खेलते और गणपत के जयकारे लगाते निकले। इस दौरान बड़े चौराहे पर मटकी फोड़ने का मंचन किया गया। सुरक्षा को लेकर पुलिस बल मुस्तैद रहा। इस मौके पर आयोजन समिति संरक्षक अभिषेक गुप्ता, प्रवीण श्रीवास्तव, अनिमेश नाग, नितिन आर्या, सचिन मिश्रा, अभिषेक पांडे, मनोज वर्मा, संदीप रस्तोगी, आशीष रस्तोगी, अनिल रस्तोगी मौजूद रहे। लहरपुर के प्राथमिक विद्यालय ईरापुर में छात्रों का स्वास्थ्य परीक्षण और परामर्श शिविर आयोजित किया गया। राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य मिशन के तहत आयोजित इस शिविर में डॉक्टर सैयद राशिद अली की टीम ने 124 छात्र छात्राओं और आंगनबाड़ी केंद्र के बासठ बच्चों का स्वास्थ्य परीक्षण किया। इस दौरान 12 छात्रों को बेहतर उपचार के लिए सीएससी भेजा गया। इस मौके पर doctor Deepa ANM, Anjali Verma, Jaydevi, pharmacist Ahmad Ali, शिक्षक अनवर अली, सरोज वर्मा, उमेश चंद वर्मा, राजीव कुमार और गुलाली लल्ली देवी, दिलीप, सुनीता, मीरा देवी तथा रामपाल अभिभावक मौजूद रहे। हरगांव थाना में जल विहार और बारह वफात को लेकर बैठक का आयोजन किया गया। इसमें 15 सितंबर को जल विहार आयोजन तथा 16 सितंबर को बारह वफात के मौके पर सौहार्द बनाए रखने की अपील की गई है। लोगों से कहा गया और किसी भी प्रकार का वाद विवाद होने पर तत्काल पुलिस को सूचित करें। सीओ सदर संजीव त्यागी की अध्यक्षता में आयोजित इस बैठक में थाना प्रभारी अरविंद कुमार पांडे, नगर पंचायत अध्यक्ष गफ्फार खान, लतीफ पप्पू, दीपक, सुनील कुमार और अहिबरन मौजूद रहे। इलाहाबाद हाईकोर्ट में अधिवक्ता रमेश पांडे ने सीतापुर बीएसए अखिलेश प्रताप सिंह को शिकायती पत्र भेजा है। इसमें नगर क्षेत्र के उच्च प्राथमिक विद्यालय हुसैनगंज में अनुदेशिका के पद पर कार्यरत प्राची मिश्रा पर कभी भी विद्यालय नहीं आने का आरोप लगाया है। कहा गया है प्रधान अध्यापक के साथ साठगांठ करके नौकरी चला रही हैं। जीआईसी सीतापुर में जनपद स्तरीय योग प्रतियोगिता आयोजित की गई। बीएसए अखिलेश प्रताप सिंह के मार्गदर्शन में आयोजित इस प्रतियोगिता में बालिका वर्ग की टीम स्पर्धा में खैराबाद ने पहला स्थान प्राप्त किया। वहीं बालक वर्ग में एलिया ने पहला स्थान प्राप्त किया। व्यक्तिगत प्रतियोगिता में खैराबाद की काजल ने पहला स्थान प्राप्त किया, जबकि रिदमिक योगासन में खैराबाद की सोनाली ने पहला स्थान प्राप्त किया। सीतापुर पुलिस लाइन के प्रतिसार निरीक्षक शिवबालक वर्मा ने पुरस्कार प्रदान किए। प्रतियोगिता का संचालन जिला व्यायाम शिक्षक राज शर्मा ने किया और निर्णायक के रूप में बागी सवस्थी, महेंद्र मिश्रा, अंजू प्रमोद दीक्षित, लौंग श्री यादव और चंद्रभूषण वर्मा ने योगदान दिया। इस दौरान प्रदीप तिवारी, पुनीत शुक्ला, धीरेन्द्र वर्मा, संतोष कन्नौजिया, रजनीश और शिवम मिश्रा आदि मौजूद रहे।
सीतापुर जनपद की बिस्वा थाना पुलिस ने सीतापुर में मुठभेड़ के दौरान पुलिस पर फायर कर भाग जाने वाले चार शातिर चोरों को दबोच लिया है। पुलिस ने इनसे पूछताछ के बाद चोरी की छह घटनाओं का राजफाश करने में सफलता हासिल की है और इन चोरों से लाखों रुपए के जेवरात बरामद होने के दावा किया है। यह कार्रवाई बिस्वा सीओ सतीश चंद्र शुक्ला के नेतृत्व में की गई। पकड़े गए अभियुक्तों का नाम थाना सदरपुर के शिवपुर निवासी शिव भगवान, थाना रेवसा के पंडितपुरवा निवासी विनोद कुमार, थाना तंबौर के डाले सिंह पुरवा निवासी सुनील सिंह और थाना थानगांव के महाराजपुर निवासी अवध राम बताया गया है। इनके कब्जे से लाखों के जेवरात सहित दो तमंचा कारतूस बरामद किया गया है। सफलता हासिल करने वाली पुलिस टीम में थाना बिस्वा के एसएसआई फूलचंद सरोज, एसआई आशुतोष मिश्रा तथा अतुल वर्मा, मुख्य आरक्षी धर्मराज, आरक्षी सर, राजू सरोज, आकाश निखिल और अविनाश शामिल रहे। हिंदी दिवस के मौके पर सीतापुर की हिंदी सभा में कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि के रूप में संबोधित करते हुए सीतापुर सांसद राकेश राठौर ने सीतापुर की हिंदी भाषा को अमूल्य धरोहर बताते हुए इसकी भरपूर मदद करने का आश्वासन दिया है। इस मौके पर हिंदी सेवियों और हिंदी में अपना शोध कार्य पूरा करने वालों को सांसद राकेश राठौर और हिंदी सभा अध्यक्ष आशीष मिश्रा आदि ने सम्मानित किया। कार्यक्रम का संचालन महामंत्री रजनीश मिश्रा ने किया। इस दौरान अमी किरण अवस्थी, चंद्रप्रकाश मिश्रा, अरुणेश मिश्रा, अमरीश श्रीवास्तव, कमलेश पांडे, ज्ञानवती दीक्षित और संजय पुरी सहित तमाम हिंदी प्रेमी मौजूद रहे। इस कार्यक्रम में सांसद राकेश राठौर और अन्य वक्ताओं ने कौन सी प्रमुख बातें रखी, कौन-कौन प्रमुख लोग मौजूद रहे, इन सबको विस्तार से जानने के लिए संबंधित खबर आप eye india पर देख सकते हैं। सीतापुर में 14 सितंबर को आयोजित हुई राष्ट्रीय लोक अदालत अपने उद्देश्य को हासिल करने में बेहद सफल रही। जनपद न्यायाधीश मनोज कुमार तृतीय और अपर जिला अध्यक्ष नरेंद्र नाथ त्रिपाठी की मेहनत का असर रहा कि इस लोक अदालत में एक लाख तीन हजार चार सौ चौबीस वादों का निस्तारण हो गया। जिला विधिक सेवा प्राधिकरण अध्यक्ष और जिला जज मनोज कुमार तृतीय की अध्यक्षता में आयोजित इस राष्ट्रीय लोक अदालत को लेकर अपर जिला जज और प्राधिकरण सचिव नरेंद्र नाथ त्रिपाठी ने बताया कि मोटर दुर्घटना दावा न्यायाधिकरण के अध्यक्ष सकीउल रहमान खां कुल 60 मामलों का निस्तारण कर एक करोड़ इकहत्तर लाख पैंतालीस हजार रुपए का अवार्ड किया गया। उन्होंने बताया, राष्ट्रीय लोक अदालत में सभी अपर जिला जज द्वारा एक सौ पिचासी, सभी न्यायिक मजिस्ट्रेट कोर्ट द्वारा 4525, सभी बाह्य न्यायालयों द्वारा नौ सौ बानबे, सभी राजस्व न्यायालयों द्वारा छियालीस हजार एक सौ पिछहत्तर और अन्य समस्त विभागों द्वारा उनचास हजार आठ सौ पचास वादों का निस्तारण किया गया। प्राधिकरण सचिव ने बताया कि प्री लिटिगेशन बैंक रिकवरी के कुल एक हजार चार सौ पैंतीस मामलों को निस्तारित करते हुए तीन करोड़ निन्यानबे लाख अट्ठाईस हजार रुपए की समझौता राशि वसूली गई है।
और अब खबरें जनपद लखीमपुर खीरी से। लखीमपुर की मोहम्मदी वन रेंज के बाघ प्रभावित मूड़ा अस्सी इलाके में लगातार वन हमला कर रहे बाघ को एक बछड़े पर हमला करने के बाद वन विभाग ने लोकलाइज कर लिया है। डीएफओ संजय बिस्वाल ने बताया कि इसके बाद बाघ को पकड़ने के लिए उस स्थान पर पिंजरा लगाया गया है और डॉक्टर दया तथा पशु चिकित्सक डॉक्टर नितेश कुमार कटियार अपनी टीम के साथ बाघ को ट्रैंकुलाइज करने का प्रयास कर रहे हैं। उन्होंने बताया, बाघ को रेस्क्यू करने की प्रक्रिया के दौरान लोगों को उस क्षेत्र में जाने से रोका गया है। डीएफओ ने बताया कि इसके अलावा पूरे क्षेत्र में मानव वन्य जीव संघर्ष की रोकथाम के लिए लोगों को जागरूक किया जा रहा है। बैराजों से छोड़ा गया लाखों क्यूसेक पानी लखीमपुर जिले की सीमा में पहुंचने लगा, लिहाजा नदियां एक बार फिर कहर बरपाने की ओर बढ़ चली हैं। पलिया में शारदा नदी का पानी पूरे उफान पर है। भीरा पलिया हाईवे पर रपटा पुल से पानी का तेज बहाव साफ देखा जा सकता है। बाढ़ का पानी पलिया नगर की सीमा तक जा पहुंचा है। चीनी मिल के पास सड़क पर पानी ने कब्जा कर लिया है। अन्य तहसीलों में हालत खराब होने की ओर से बढ़ने की जानकारी मिल रही है। ऐसी आशंका है कि जिले में वर्ष 2021 जैसी भयानक स्थितियां बन सकती हैं। इससे विस्तृत खबर देखने के लिए आप eye india देख सकते हैं। लखीमपुर जिले में बाढ़ के संकट ने इंसानों को तो मुश्किल में डाल ही रखा है, कम परेशान जंगली जानवर भी नहीं है। जंगलों में बाढ़ का पानी घुसने के कारण मैलानी और भीरा के बीच जंगल में हाथियों के झुंड सुरक्षित स्थानों की ओर जाते देखे जा रहे हैं। यह हाथी दुधवा पार्क के अंदर से पलायन कर रहे हैं। इसी के साथ अन्य वन्य जीव भी जंगलों से बाहर आकर ऊंचे स्थानों पर शरण ले रहे हैं। फिलहाल मौजूदा स्थिति वन विभाग के लिए काफी चुनौतीपूर्ण बन गई है। लखीमपुर के बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में स्वास्थ्य सेवाओं का सीएमओ डॉक्टर संतोष गुप्ता ने जायजा लिया। सीएससी खमरिया के बाढ़ प्रभावित गांव मिलिक और पीएससी चंदुआपुर पड़री पहुंचे सीएमओ ने बाढ़ चौकी पर दवाओं की उपलब्धता जांची और आशाओं से स्वास्थ्य सेवाओं के बारे में पूछा। इस मौके पर सीएमओ ने सीएससी अधीक्षक डॉक्टर पंकज कुमार को कहा, कहीं भी दवाओं की कमी न आने देने के लिए निर्देशित किया। सीएमओ ने कहा कि बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में जहरीली जीवों के काटने के खतरे को देखते हुए सभी बाढ़ चौकियों पर एंटी स्नैक बाइट और डॉग बाइट के इंजेक्शनों की उपलब्धता सुनिश्चित की जाए। इस दौरान योग प्रशिक्षक डॉक्टर विजय कुमार भी मौजूद रहे। लखीमपुर के सिंगाही कस्बे में कबड्डी टूर्नामेंट शुरू किया गया। इसका उद्घाटन नगर पंचायत अध्यक्ष मोहम्मद कयूम ने किया। इस दो दिवसीय टूर्नामेंट में कई टीमों ने भाग लिया। उद्घाटन मैच में प्रधान पूर्वा टीम ने स्टार क्लब को हरा दिया। दूसरे मैच में रेल क्लब की टीम ने झारखंड टीम को परास्त कर दिया। इस दौरान आयोजित समिति अध्यक्ष अनुदीप दीक्षित, पूर्व चेयरमैन प्रदीप पुरवार, बाल कुमार वर्मा, महेश कश्यप, अनवर खां और मकबूल हुसैन मौजूद रहे।
लखीमपुर की कस्ता विधानसभा में भाजपा का विशेष सदस्यता अभियान चलाया गया। इसमें जिला मंत्री ब्रजेश सिंह ने अपने फोन से मितौली, कस्ता और अंदरौला सहित कई गांवों के सैकड़ों लोगों को भाजपा की सदस्यता दिलाई। इस दौरान कस्ता मंडल प्रभारी अनुज सिंह, अध्यक्ष जितेंद्र शुक्ला, कौशल किशोर वाजपेयी, महेंद्र सिंह, राजकुमार सिंह, रजनीश त्रिवेदी, मोहित सिंह और रविंद्र सिंह आदि मौजूद रहे। लखीमपुर के सभी थानों में थाना समाधान दिवस आयोजित किया गया। इस दौरान डीएम दुर्गा शक्ति नागपाल और एसपी गणेश प्रसाद साहा ने सदर कोतवाली में बैठकर जन समस्याएं सुनी और इसका निस्तारण कराया। डीएम ने कहा कि राजस्व और पुलिस से संबंधित शिकायतों का निस्तारण आपसी सामंजस्य से सुनिश्चित किया जाए। इस दौरान सीओ सिटी रमेश चंद तिवारी और प्रभारी निरीक्षक अंबर सिंह मौजूद रहे। और अब खबरें उत्तर प्रदेश से। करोड़ों की ठगी के मामले में फरार चल रहे सपा नेता पर पच्चीस हजार रुपए का इनाम घोषित किया गया है। मामला यूपी के बरेली जिले के सपा नेता डॉक्टर विजय शर्मा का है। सपा नेता पर डी फार्मा की फर्जी डिग्री देकर करीब 300 छात्रों से 3 करोड़ से अधिक रुपयों की ठगी करने का आरोप है। केस दर्ज होने के बाद एसआई इस मामले की जांच कर रही और पुलिस की कई टीमें सपा नेता को दबोचने के लिए छापेमारी कर रही हैं, लेकिन वह पुलिस के हाथ नहीं आ रहे। इसे देखते हुए बरेली के एसएसपी अनुराग आर्या ने उन पर पच्चीस हजार रुपए का इनाम घोषित किया है। यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ के बहराइच दौरे की तैयारियां शुरू हो गई हैं। मुख्यमंत्री 15 सितंबर को साढ़े तीन बजे बहराइच पहुंचेंगे। उनका यहां पर भेड़िया प्रभावित क्षेत्र सिसैया चूड़ामण पहुंचकर भेड़ियों के हमलों से प्रभावित परिवारों से मिलने का कार्यक्रम है। इसके बाद सीएम योगी आदित्यनाथ अधिकारियों और जनप्रतिनिधियों के साथ बैठक करेंगे। बता दें, बहराइच में भेड़ियों के हमलों को लेकर कोहराम मचा हुआ है। अब तक भेड़िए 10 लोगों की जान ले चुके हैं, जबकि 50 से अधिक लोग इन हमलों में घायल हैं। एक आदमखोर भेड़िया अभी भी वन विभाग की पकड़ से बाहर है। अब बात पीएम किसान सम्मान निधि की। किसान पीएम सम्मान निधि की 18वीं किस्त का बेसब्री से इंतजार कर रहे, ऐसी उम्मीद जताई जा रही कि अगले महीने यानी अक्टूबर में यह 18वीं किस्त जारी हो सकती है। तमाम किसान ऐसे हैं जो योजना का लाभ पाने के लिए कई बार आवेदन कर चुके हैं, उनके खाते में पैसा नहीं आता है। आइए बताते हैं इसकी कौन-कौन वजह हो सकती है। पहचान पत्र के सत्यापन में देरी, बैंक खाते की गलत जानकारी, बैंक खाते की ई केवाईसी न होना, जमीन संबंधी दस्तावेजों में किसी तरह का विवाद होना, पंजीकरण के समय अधूरी या गलत जानकारी देना, पात्रता संबंधी शर्तें पूरी ना ही करना और इनकम टैक्स भरने की स्थिति में भी पीएम सम्मान निधि का भुगतान नहीं होता है। बीते लोकसभा चुनाव में बेरोजगारी बड़ा मुद्दा बनने के बाद यूपी की योगी आदित्यनाथ सरकार ने सरकारी नौकरियों का थैला खोल दिया है। युवाओं के लिए खुशखबरी है कि राजस्व विभाग में खाली पड़े हजारों पदों पर जल्द भर्ती किए जाने का निर्णय लिया गया है। सीएम योगी आदित्यनाथ ने लेखपाल, राजस्व निरीक्षक और नायब तहसीलदार के साथ लिपिकीय संवर्ग से सभी रिक्त पदों पर नियुक्त प्रक्रिया तत्काल शुरू करने के निर्देश दिए हैं। इस प्रक्रिया में रिक्त पदों के साथ नए पदों का भी सृजन किया जाएगा।
यूपी के डीजीपी प्रशांत कुमार ने बारह वफात और विश्वकर्मा पूजे के मद्देनजर सुरक्षा के पुख्ता बंदोबस्त करने के निर्देश दिए हैं। सभी जिले के पुलिस अधीक्षक, आईजी तथा डीआईजी को हिदायत दी गई है कि जुलूस निकालने के बाद किसी भी नई परंपरा की अनुमति नहीं दी जाएगी। किसी तरह के संभावित विवाद की स्थिति में तत्काल हस्तक्षेप कर समस्या का समाधान करें। यूपी रोडवेज अपनी बसों में सुविधाएं बेहतर करने की कोशिशों में जुटा है। विभाग ने जो नया प्लान बनाया है उसके अनुसार अब रोडवेज बसों में यात्री सोते हुए सफर कर सकेंगे। इसके लिए रोडवेज के बेड़े में 90 नई एसी और नॉन एसी स्लीपर बसें शामिल की जाएंगी। तैयारियों के मुताबिक करीब छह महीने बाद यात्रियों को यह सुविधा मिलने लगेगी। श्री हरिहर सेवा समिति द्वारा राजधानी लखनऊ के जानकीपुरम विस्तार में आयोजित शिशु महापुराण कथा तीसरे दिन भी जारी रही। इस कथा व्यास महामंडलेश्वर स्वामी चिदम्बरानंद सरस्वती महाराज ने भगवान शिव के चरित्र को विरोधाभासों के संगम बताया। उन्होंने कहा कि यही विरोधाभास उन्हें औरों से अलग करता है। इस मौके पर यूपी के कई जिलों से आए श्रद्धालुओं सहित महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान, दिल्ली से आए कथा प्रेमी भी मौजूद रहे। यह था आज का खबरनामा। आप देखते रहिए eye india. मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।